नमस्कार दोस्तों, आपका अपने चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं Chicken skin की। Chicken skin की समस्या एक आम समस्या है। यह त्वचा पे लाल, हल्के पीले रंग के छोटे दाने होते हैं, के साथ साथ छोटे काले धब्बों में बदल जाते हैं। ये खुजली या जलन जैसी समस्याओं को पैदा नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी ये देखने में ख़राब लगते हैं और आपकी मुलायम त्वचा को ख़राब करती है। ये ज़्यादातर कंधे के पास, बाजुओं पर, पैरों पर और बुटॉक्स पर पाए जाते हैं। ये संख्या में एक, दो या नहीं बल्कि पैचेस में पाए जाते हैं। इसका मुख्य कारण क्या है? इसका मुख्य कारण है दोस्तों, रोम छिद्र में कैराटिन का बैठ जाना या जम जाना। हमारी त्वचा में कैराटिन पैदा करती है अपनी सुरक्षा के लिए, और जब यही कैराटिन हमारी त्वचा के रोम छिद्र में जम जाता है तब आपको स्किन की प्रॉब्लम होती है, जिसे Chicken skin की समस्या होती है। इसके अलावा लोग जिनकी त्वचा काफ़ी ड्राई होती है, जिनका एक्जिमा की समस्या होती है, उनको भी काफ़ी हद तक Chicken skin के प्रॉब्लम को झेलना पड़ सकता है। तो आइए जान लेते हैं इसके लिए कुछ होम रेमेडी जिसकी मदद से आप Chicken skin की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको शुद्ध नारियल के तेल में दो चीनी मिला करके उसे दो से तीन सेकंड के लिए गर्म करना पड़ेगा। फिर इस मिक्सचर को प्रभावित जगह पर लगाकर 10 मिनट तक हल्के हाथों से मसाज करें। ऐसा हर रोज़ करने से दोस्तों आपको 10 से 15 दिनों में ही इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आपको कुछ सावधानियां भी बरतनी पड़ेगी जिससे कि आपकी Chicken skin की समस्या दूर हो सके। इसके लिए दोस्तों आपको माइल्ड सोप का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ऐसे सोप का इस्तेमाल करें जो कि बहुत ही माइल्ड हो। अपने शरीर में रोज़ाना स्क्रब ना करें, बल्कि सप्ताह में दो से तीन बार हल्के हाथों से स्क्रब करें। हमेशा नहाने के बाद मॉइस्चराइज़र करें। मॉइस्चराइज़र लगाने से आपकी त्वचा में नमी बनी रहेगी और ये आपकी Chicken skin समस्या को काफ़ी जल्द ठीक करने में मदद करेगी। साथ ही साथ दोस्तों पानी खूब पिए, आपको स्किन को हाइड्रेट रखेगी और स्किन ड्राइनेस कम होगी। खाने में ऐसा फूड का इस्तेमाल करें जिसमें विटामिन ए, विटामिन ई ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, उनका सेवन करें। ये आपकी स्किन से जुड़ी हर एक समस्याओं का ख़त्म करेगी। इसके साथ ही साथ ऐसे फूड जिसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाए जाते हैं, जैसे अंडे, मांस, मछली, इनका भी सेवन भरपूर मात्रा में करें। तो दोस्तों अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि इनको भी इससे लाभ पहुंचे।